हेलो स्टूडेंट्स, पुराने टॉपिक में मैंने कंडेंसर के टॉपिक को कंप्लीट किया था पुराने वाले लेक्चर में। तो अगर वो लेक्चर आपके पास नहीं है तो यूट्यूब पे जाकर के आप मेरे चैनल से आप देख सकते हैं, ठीक है। अब आज के टॉपिक में मैं evaporator और expansion valve को कंप्लीट करूंगा। तो evaporator में इसके सिलेबस में दिया गया है फंक्शन और ड्राई एंड फ्लूइड evaporator, इसकी एडवांटेज और डिसएडवांटेज और इसके प्रकार। Expansion valve में function, barrier types और capillary tube, thermostatic expansion valve, low side and high side float valves, application and various expansion valve के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो evaporator हमारा क्या होता है? Evaporator वह होता है जो रेफ्रिजरेंट को एक फेज से दूसरे फेज में चेंज कर देता है। कंडेंसर भी हमारा रेफ्रिजरेंट को एक फेज से दूसरे फेज में चेंज करता है, लेकिन कंडेंसर जो होता है वो भाप को चेंज कर देता है द्रव में, और ये क्या करता है, ये द्रव को परिवर्तित कर देता है हमारा फिर से भाप में। और expansion valve क्या होता है? Expansion valve के द्वारा हम रेफ्रिजरेंट को उसके निम्न दाब तथा निम्न ताप पर उसके प्रेशर को कंट्रोल करके हम उसकी एक लिमिट को भी कंट्रोल करके हम सीधा evaporator में भेजते हैं। अब चलिए हम इसको एडवांस में पढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारा टॉपिक है बाष्पित्र। बाष्पित्र क्या होता है? जैसा कि मैंने अभी बताया था कि बाष्पित्र जो होता है हमारे रेफ्रिजरेंट को उसमें ऊष्मा प्रदान करके, रेफ्रिजरेंट को ऊष्मा प्रदान करके उसको चेंज कर देता है, किसमें? बाष्प में परिवर्तित कर देता है। यह एक ऐसा ऊष्मा अंतरण सतह है जिसमें द्रव को ऊष्मा प्रदान कर उसकी अवस्था परिवर्तन कर उसे बाष्प में परिवर्तित कर दिया जाता है। तो इसकी डेफिनेशन बहुत ही सिंपल है, इसको आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट, अब हम इसकी थोड़ी सी क्रियाविधि और इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स यूज होते हैं उसके बारे में बता दूं। तो इसमें आप देखिएगा, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, इसमें ये एक सिंपल वेपर कंप्रेशन सिस्टम यहाँ पे बना हुआ है। एक एग्जाम्पल इन्होंने ले लिया है। तो यहाँ पे ये हमारी एक इंसुलेशन लेयर होती है, इसके ऊपर जो लगी रहती है, या इंसुलेशन चैम्बर भी हम इसे बोल सकते हैं।
और यहाँ पे भी ये बना हुआ है। तो ऊपर ये हमारा evaporator यहाँ पे लगा हुआ है और यहाँ पे हमारा कंडेंसर लगा हुआ है और ये हमारा रिसीवर लगा है, ये expansion valve लगा है और ये हमारा कंप्रेसर लगा है। ये चारों चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है सिंपल कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम में। तो इसमें देखिएगा जो हमारा evaporator है उसमें expansion valve के थ्रू यहाँ से हमारा जो रेफ्रिजरेंट आता है, ये जो रिसीवर है, रिसीवर के अंदर से, रिसीवर मतलब ग्राहक पात्र, जिसके अंदर यहाँ पे हमारा वाटर प्लस रेफ्रिजरेंट का मिश्रण इसमें रहता है, जो expansion valve के थ्रू निम्न दाब तथा निम्न ताप पर भेज दिया जाता है evaporator में। ठीक है, evaporator में भेज दिया जाता है। evaporator क्या करता है, ये बहुत ही ज़्यादा हीटेड चैम्बर रहता है। जैसे ही इस हीट में ये पाइप में अंदर आता है रेफ्रिजरेंट, ये एक चैम्बर क्या करता है उसको बदल देता है किसमें, भाप में, वेपर रेफ्रिजरेंट में। तो ये वेपर रेफ्रिजरेंट सीधा हमारा आता है कंप्रेसर या सक्शन के द्वारा। ये हमारा कंप्रेसर क्या करता है, ये इधर से इसको खींच के इधर भेज देता है इस साइड। कंप्रेसर मतलब कि इसको कंप्रेस करके इधर से सक करके और इस साइड भेज देता है। एक तरीके से पंखा मान लीजिए यहाँ पे लगा होता है। फिर ये क्या करता है, ये जब हमारा भेज देता है कंडेंसर को, तो कंडेंसर क्या करता है, कंडेंसर जो हम पिछले टॉपिक में कंप्लीट कर चुके हैं, कंडेंसर फिर इस बाष्पित्र को, इस बाष्प रेफ्रिजरेंट को फिर से बदल देता है किसमें, लिक्विड में। और ये लिक्विड बदलने के बाद फिर से हमारा रिसीवर में आ जाता है। तो यही प्रक्रिया हमारी बार बार चलती रहती है रेफ्रिजरेशन सिस्टम में। ठीक है, और इसकी यही क्रियाविधि भी है, तो इस क्रियाविधि को आप लिख लीजिएगा। और इसकी क्रियाविधि जो हमने लिखाई है फर्स्ट चैप्टर में आप लोगों को, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, वो वाली आप क्रियाविधि लिखेंगे तो सबसे ज़्यादा बेटर रहेगा, जो मैंने फर्स्ट चैप्टर में आपको कंप्लीट कराई है। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कैपेसिटी ऑफ the evaporator. तो evaporator की कैपेसिटी क्या होती है, जिस तरीके से अभी मैंने पिछले चैप्टर में पढ़ाया था, पिछले टॉपिक में पढ़ाया था कि कंडेंसर की कैपेसिटी क्या होती है। तो कंडेंसर की कैपेसिटी हमारी क्या थी, Q is equal to UAT।
U, A और T, जहाँ पे T हमारा बताया गया था कि ये हमारा डेल्टा T था, U A delta T, temperature difference. तो ये टेम्परेचर डिफरेंस इसमें यहाँ लिख दिया गया है T2 minus के T1, जो मैंने आप लोगों को पिछले लेक्चर में बताया था कि ये हमारा T2 minus के T1 होता है, जहाँ पे T2 हमारा हायर टेम्परेचर होता है और T1 हमारा लोअर टेम्परेचर होता है। ठीक है, तो बाष्पित्र की क्षमता को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जाता है। यह दिए गए समय में अवशोषित ऊष्मा की मात्रा होती है। इसे निम्न समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है, जहां पे U बराबर ओवरऑल हीट ट्रांसफर है, ठीक है, A area है, T2 minus के T2, T2 minus के T1 temperature difference. बाष्पित्र की क्षमता निम्न घटकों पर निर्भर करती है। तो पहला हमारा है बाष्पित्र का पदार्थ, मतलब किस तरीके का मटेरियल यूज कर रहे हैं, ये मैंने पिछले टॉपिक में भी बताया था। टेम्परेचर डिफरेंस और रेफ्रिजरेंट का वेग, वेलोसिटी ऑफ रेफ्रिजरेंट, और बाष्पित्र कुंडली की मोटाई, thickness of the evaporative cell. जैसे जो इवेपोरेटिव सेल के ऊपर जो मैंने बताया था ना कि एक आइसोलेटेड चैम्बर रहता है, तो ये इसकी थिकनेस, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? इसके अंदर ये बाष्पित्र हमारा इस तरीके से रहता है, ये पाइप इसमें कुंडली बनी रहती है, और ये यहाँ से हमारा मान लीजिएगा रेफ्रिजरेंट अगर इन कर रहा है तो यहाँ पे हमारा रेफ्रिजरेंट बाष्प होकर के आउट करेगा, और इसका कॉन्टैक्ट एरिया और इसके कॉन्टैक्ट में आने वाली एरिया। ठीक है, अब बाष्पित्र के प्रकार की बात करते हैं कि बाष्पित्र हमारे कितने प्रकार के होते हैं। तो ये हमारे दो प्रकार के होते हैं, एक प्राचालनी स्थिति के आधार पर, दूसरा सतह संरचना के आधार पर। तो इसमें हमारे सिलेबस में ये दोनों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इन दोनों को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पहला है डूबा हुआ बाष्पित्र, फ्लडेड टाइप evaporator, मतलब जिसको हम पानी में एकदम से भर दें तो उसे हम बोलेंगे डूबा हुआ बाष्पित्र। सूखा या सीधा प्रसारण बाष्पित्र, ड्राई और डायरेक्ट एक्सपेंशन evaporator, जिसकी हमारे सिलेबस में बात की गई थी वो यही है, DRX और फ्लडेड। ठीक है, तो उसके बाद सतह संरचना के आधार पर वेयर नली बाष्पित्र और प्लेट सतह बाष्पित्र और फिन नली बाष्पित्र, ये तीन प्रकार के होते हैं सतह संरचना के बाद आधार पर। सबसे पहले हम बात करते हैं डूबा हुआ बाष्पित्र, फ्लडेड टाइप ऑफ evaporator. इस बाष्पित्र में द्रव रेफ्रिजरेंट की मात्रा इतनी अधिक होती है कि उसमें पूरा बाष्पित्र कुंडली डूबा हुआ होता है। इससे अधिक भरण बाष्पित्र, ओवर फीड, मतलब कि सबसे ज्यादा भरा हुआ हो, evaporator भी कहते हैं। इस बाष्पित्र में द्रव रेफ्रिजरेंट नलियों से सतत में प्रवाहित होता रहता है।
बाष्पित्र में एक नियत द्रव रेफ्रिजरेंट भरा होता है। फ्लोट वाल्व की सहायता से इसमें इस नियत द्रव रेफ्रिजरेंट को बनाए रखा जाता है। ठीक है, जब द्रव रेफ्रिजरेंट को ऊष्मा प्रदान की जाती है तब द्रव रेफ्रिजरेंट बाष्प अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। पूरा हमारा जो काम क्या होता है, बाष्पित्र का जो काम होता है कि हमें बाष्प में परिवर्तित करना है। ठीक है, तो इस चीज को आप अच्छी तरीके से जान लीजिए। एक्यूमुलेटर का काम क्या होता है कि जैसे हमारा जो एक्यूमुलेटर होता है, जो बाष्पित्र में हमारा द्रव यूज हो रहा है लेकिन हमें बाष्पित्र से बाष्प को केवल बाहर निकालना है, तो एक्यूमुलेटर क्या करता है, उसमें से जो द्रव होता है उसको हमारा वापस उसी में रहने देता है बाष्पित्र में, और भाप को बाहर निकाल देता है। चलिए हम इसको फिगर के द्वारा समझते हैं। देखिए ये हमारा फिगर है बाष्पित्र का। तो इस फिगर में आप देख ही रहे हैं कि ये यहाँ पर फ्लैश चैम्बर लगा हुआ है। ठीक है, फ्लैश चैम्बर का मतलब जहाँ पे ज्वलनशील हो, ठीक है, जहाँ से हम हीट कर रहे हैं। यहाँ पे ये भट्टी लगी हुई है, ठीक है, बफल, और ये हमारा सक्शन कंप्रेशन चैम्बर है। यहाँ से हमारा जब बाष्प निकलेगी तो ये यहाँ से सक कर ली जाएगी ऊपर की तरफ, और ये हमारा एक्यूमुलेटर लगा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे हमारा एक्यूमुलेटर लगा हुआ है। तो एक्यूमुलेटर क्या करेगा, एक्यूमुलेटर इसमें से पानी की बूंदों को नीचे वापस भेज देगा बाष्पित्र की तरफ, और भाप को हमारा ऊपर की तरफ भेज देगा इसमें। बात समझ में आई। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा फ्लोट कंट्रोल लगा हुआ है, ये लिक्विड की लेवल को यहाँ तक बनाए रखेगा। ठीक है, यहाँ तक हमारी लिक्विड की लेवल रहेगी। जितना जब ये लेवल हमारी यहाँ तक खाली हो जाएगी तो ये क्या करेगा, यहाँ से फिर से यहाँ से हमारा रेफ्रिजरेंट लिक्विड को ले लेगा, और जब यहाँ पे लेवल हमारी ओवरफ्लो होगी तो ये यहाँ से बंद कर देगा लेना। ठीक है, इस तरीके से ये हमारा काम करेगा फ्लोट कंट्रोल। अब यहाँ पे देखिएगा जो हमारा लिक्विड है वो यहाँ पे ये देखिएगा Evoparator में इस तरीके से कुंडली के अंदर घूम रहा है। तो जब तक ये हमारा बाष्प अवस्था में परिवर्तित नहीं हो जाता है तब तक ये इस तरीके से इसी में रहेगा बाष्पित्र के अंदर। जैसे ही ये बाष्प में बदल जाएगा और जो गर्म पानी होता है या बाष्प होती है वो सतह के एकदम ऊपर आते हैं। ठीक है, ऊपर आते हैं तो बाष्प होती है वो ऊपर की तरफ चलने लगती है और वो ऊपर की तरफ चली जाती है, सक्शन पाइप के द्वारा यहाँ से खींच ली जाती है। ठीक है, और बाकी जो ठंडा रहता है वो नीचे हमारा बना रहता है।
अब इसके प्रमुख लक्षण क्या क्या हैं? बाष्पित्र की ऊष्मा अंतरण की क्षमता इसकी बहुत ज़्यादा होती है। बाष्पित्र संरचना का भारी तथा अधिक मात्रा में रेफ्रिजरेंट की आवश्यकता होती है, ठीक है। इसका बड़े उद्योग में प्रयोग किया जाता है, जैसे रासायनिक एवं खाद्यान्न उद्योग में। उसके बाद हम सूखा या सीधा प्रसारण बाष्पित्र ड्राई Evoparator के बारे में हम बात करते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये एकदम सेम टू सेम इसी के तरीके का है, लेकिन इसमें क्या है कि उसको हटा दिया गया है, ये ओवरफ्लोडेड और इस चैम्बर को हटा दिया गया है, ठीक है। इसमें सुपर हीटेड वेपर यहाँ से निकलती है, ठीक है, और यहाँ से हमारा रेफ्रिजरेंट इंटर करता है, और ये यहाँ expansion valve लगा रहता है जो इसके फ्लो को कंट्रोल करता है। और ये हमारा चैम्बर होता है यहाँ पे इंसुलेटेड चैम्बर, जिसके अंदर हमारा एकदम से जो चैम्बर बहुत ज़्यादा गर्म रहता है, ठीक। और ये वाटर जैसे ही जो लिक्विड होता है रेफ्रिजरेंट वो इसके अंदर प्रवाहित होता है, वैसे ही ये इसको गर्म करके भाप में बदल देता है। इस बाष्पित्र में द्रव रेफ्रिजरेंट की मात्रा बाष्पित्र कुंडली में सिर्फ इतनी रखी जाती है जिससे बाष्पित्र के अंत में पूरी तरह उसका बाष्पन हो जाए, मतलब कि इसमें पूरी तरीके से वो बाष्पित हो जाएगा। इसमें एक्यूमुलेटर का कोई उपयोग नहीं है। बाष्पित्र में प्रसारण उपकरणों का प्रयोग किया जाता है जिससे द्रव रेफ्रिजरेंट का पूरा बाष्पन हो सके। इसकी क्षमता 150 टन रेफ्रिजरेशन से कम होती है, ठीक है। तो इसका फिगर आप बना लेंगे और फिगर से इसको समझेंगे, फिगर से ही आपको लिख करके आना है एग्जाम में। अब हम बेयर नली बाष्पित्र की बात करते हैं। ये थोड़ा कम दिख रहा है, लेकिन आप लोग बुक से देखें। वेयर नली बाष्पित्र, ठीक है, जयप्रकाश नाथ पब्लिकेशन की बुक है। इस प्रकार के बाष्पित्र में सामान्यतः स्टील पाइपों, इस प्रकार के बाष्पित्र में सामान्यतः स्टील पाइपों या कॉपर के ट्यूबों का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो जो कॉपर के ट्यूब होते हैं, इसमें जो कॉपर के ट्यूब होते हैं, कॉपर के ट्यूब का इस्तेमाल बाष्पित्र के लिए किया जाता है, जिसमें फेरॉन रेफ्रिजरेंट का प्रयोग किया जाता है। और जो स्टील के होते हैं उसमें हमारा अमोनिया रेफ्रिजरेंट का प्रयोग किया जाता है। ये देखिए, अमोनिया रेफ्रिजरेंट का प्रयोग किया जाता है। इसका आकार हमारा यही होता है, ये कुंडली के आकार का होता है, ठीक। ये यहाँ पे expansion valve लगा हुआ है, ये इंसुलेटेड चैम्बर के अंदर हमारा बंद रहता है, ठीक। यहाँ से हमारा लिक्विड इन करता है रेफ्रिजरेंट, और यहाँ से हमारा वाष्प आउट होती है सक्शन के लिए। उसके बाद हम प्लेट सतह बाष्पित्र की बात करते हैं। प्लेट सतह बाष्पित्र, इसमें क्या होता है कि एक प्लेट लगा दी जाती है, बस एक प्लेट लगा दी जाती है। इस बाष्पित्र में प्लेटों की आकृति की केसिंग बनाई जाती है जिसमें बाष्पित्र कुंडली जुड़ी होती है। ये एक प्लेट लगा दी जाती है, इसमें इधर से हमारा लिक्विड रेफ्रिजरेंट इन करता है और यहाँ से हमारा वेपर रेफ्रिजरेंट आउट होता है, भाप में बदल के इधर से हमारा निकलता है, ठीक है। और ये तो हमारा है ही, इसके अंदर एकदम से गर्म हॉट चैम्बर रहता है। अब हम बात करते हैं फिन नली बाष्पित्र की, ठीक है। फिन नली बाष्पित्र, इसमें क्या होता है, fin tube coil या बेयर ट्यूब कॉइल के समान होती है। इसमें हम फिन्स का आवरण चढ़ा देते हैं। फिन्स हमारी सामान्यतः इस तरीके से पतली पतली आकार की होती हैं, ठीक है। तो ये हम देखो, ये इसके ऊपर ये फिन्स जो पतली पतली लगी हुई है ना, इनका आकार ये डायरेक्टली एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आती हैं। इसका प्रयोग हमारा वायु कंडीशनर में किया जाता है, ठीक। इसमें ये हम फिन लगा देते हैं बस, और कुछ नहीं होता है। ये सेम टू सेम वैसा ही होता है ऊपर वाले की तरह, जिसमें ऊष्मा अंतरण की दर बढ़ जाती है। फिन की साइज की आकृति अनुप्रयोग के आधार पर निर्धारित की जाती है। इसका प्रयोग खिड़की वायु कंडीशनर में किया जाता है। आप लोगों ने विंडो air conditioning देखा होगा, उसमें इस तरीके का फिन लगा हुआ बाहर की तरफ लगा रहता है। अब बाष्पित्र की क्षमता क्या होती है, कैपेसिटी ऑफ Evoparator. तो Evoparator की कैपेसिटी ये मैंने अभी बताया था कि Q is equal to UA delta T, same to same वही है, एक ही फार्मूला है, ठीक है। ये बाट और जूल पर सेकंड में होती है। इसमें केवल ये एक बाष्पित्र की क्षमता को एक निश्चित अवधि में उसके द्वारा अवशोषित ऊष्मा की मात्रा के रूप में परिभाषित किया जाता है। बाष्पित्र की ऊष्मा अवशोषित या स्थानांतरण क्षमता निम्न प्रकार दी जाती है, ठीक, सेम टू सेम वही है। अब बाष्पित्र की क्षमता को प्रभावित करने वाले कारक नंबर 1 पदार्थ, ठीक, तापमान में अंतर, रेफ्रिजरेंट का वेग और बाष्पित्र कुंडली दीवार की मोटाई, ठीक है, प्रत्यक्ष सतह का क्षेत्रफल, इन पांचों को लिख लोगे, ठीक है। इनके डिस्क्रिप्शन को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। उसमें किस तरीके का कौन सा रेफ्रिजरेंट यूज हो रहा है, ठीक है, कौन सा मटेरियल उपयोग किया जा रहा है। जैसे अभी मैंने बताया था कि अगर हम स्टील का यूज करेंगे तो रेफ्रिजरेंट हम अमोनिया यूज करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा पदार्थ पे डिपेंड करता है। टेम्परेचर, हमारा इनिशियल टेम्परेचर क्या है, फाइनल टेम्परेचर, मतलब कि अंदर जिस रूम को ठंडा करना है उसका टेम्परेचर क्या है, ठीक है।
और बाहर हमें जहाँ पे टेम्परेचर भेजना है, जहाँ पे हमें हीट निकालनी है, उसका टेम्परेचर क्या है, रेफ्रिजरेंट का वेग मतलब वेलोसिटी क्या है, रेफ्रिजरेंट किस दर से प्रवाहित हो रहा है, ठीक है। कुंडली दीवार की मोटाई क्या है, जो कुंडली हमारी बनी गई है, जिसके अंदर हमारी कुंडली बनी गई है, उस दीवार की मोटाई क्या है, इसके अंदर ये कुंडली इस तरीके से हमारी बनी रहती है ना, ये कुंडली बनी रहती है evaporator की, और उसका क्षेत्रफल क्या है, ठीक है। इसका जितना ज्यादा क्षेत्रफल रहेगा उतना ज्यादा इसमें रेफ्रिजरेंट हमारा बाष्प में बदलेगा एरिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट प्रसारण वाल्व। अब हम बात करते हैं expansion valve की। तो जैसे मैंने बताया था कि हमारा expansion valve क्या होता है, expansion valve जो होता है वो भेजता है प्रेशर को कंट्रोल करके द्रव रेफ्रिजरेंट को किसमें भेजता है, बाष्पित्र में। द्रव रेफ्रिजरेंट के प्रवाह को बाष्पित्र में नियंत्रित करने के लिए प्रसारण वाल्व का प्रयोग किया जाता है। ये इसकी डेफिनेशन को आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए और लिख लीजिएगा। प्रसारण वाल्व के दो मुख्य कार्य होते हैं, द्रव रेफ्रिजरेंट के दाब को कम करना, बाष्पित्र में द्रव रेफ्रिजरेंट के प्रवाह को नियंत्रित करना। अब विभिन्न प्रकार के प्रसारक वाल्व निम्नलिखित हैं। नंबर 1 हस्त प्रसारक वाल्व, नंबर 2 स्वचालित मतलब ऑटोमेटिक प्रसारक वाल्व, थर्मोस्टेटिक प्रसारक वाल्व, कैपिलरी ट्यूब प्रसारक वाल्व, निम्न साइड फ्लोट वाल्व, उच्च साइड फ्लोट वाल्व, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं कि सबसे पहले हमारा हस्त प्रसारक वाल्व क्या है। हस्त मतलब जो हाथ से चले, यह हाथ द्वारा चलित निडल वाल्व होता है, ठीक है, जिसमें द्रव प्रवाह की दर की मात्रा दावांतर पर निर्भर करता है। इसमें हम आवश्यकता अनुसार व्यवस्थित कर सकते हैं, ठीक है। इस वाल्व का प्रयोग बड़े निकायों में किया जाता है जहां भार नियत होता है तथा ऑपरेटर द्वारा संचालित होता है। इसके लाभ क्या हैं? सरल संरचना होती है, निम्न प्रारंभिक लागत होती है। इसकी हानियां क्या है? हमें सदैव एक ऑपरेटर की आवश्यकता होती है जो प्रचालन की देखरेख कर सके, क्योंकि ये ऑटोमेटिक नहीं है तो इसलिए हमें इसे एक ऑपरेटर की भी हमें जरूरत पड़ती है। जब हम इसको जहाँ पे मान लीजिए कहीं भी यूज कर रहे हैं, अगर मैनुअली जो हाथ से हमें ऑपरेट करना है तो वहाँ पे आवश्यकता पड़ेगी।
इसको हम सिंपली समझ लेते हैं, पानी के टोंटी को कंट्रोल करना। मान लीजिए हमें किसी प्रेशर से हमें पानी को भेजना है जैसे, तो वो expansion valve जैसा वहाँ पे यूज किया जाता है ना, हम हाथ से घुमा करके यूज करते हैं, पानी को कम ज़्यादा मात्रा में भेजते हैं। तो उस तरीके से हम वहाँ पे जो वाल्व यूज किया जाता है वो हमारा हैंड ऑपरेटेड वाल्व होता है, ठीक है। तो वही expansion valve same to same हमारा प्रयोग किया जाता है ये रेफ्रिजरेशन में। अब हम बात करते हैं automatic expansion valve. Automatic expansion valve का मतलब है एक ऐसा वाल्व जो आवश्यकता अनुसार, मतलब कि जब हमें द्रव्य की मात्रा, जब हमें रेफ्रिजरेंट थोड़ा ज़्यादा अगर भेजना हो तो वहां से ऑटोमेटिकली अपने आप हम उसको एक कमांड दे दें और वो वाल्व अपने आप वहां से रेफ्रिजरेंट की ज़्यादा मात्रा को भेजने लगे। बात समझ में आई? यह एक दाब नियंत्रक वाल्व की तरह कार्य करता है। यह बाष्पित्र द्वारा प्रारंभ होती है जो एक नियत बना रहता है, एक डायफ्राम चलित वाल्व होता है। देखिए हम इसके फिगर से आपको समझा देते हैं, ठीक, आप फिगर से भी लिख सकते हैं क्या होता है, सिंपल तरीके से समझ लीजिएगा फिगर से। देखिए ये हमारा वाल्व है, ये जो हमने अभी अभी बताया था कि ऑटोमेटिक expansion valve है, ये किस तरीके से काम करता है, तो आप इसको यहाँ से फिगर के द्वारा समझ लीजिएगा। ये यहाँ पे हमारा एडजस्टिंग स्क्रू लगा हुआ है और यही इसके एलिमेंट हैं, इसके मेन एलिमेंट एडजस्टिंग स्क्रू और ये स्प्रिंग है, ठीक है, और ये हमारा डायफ्राम है, ठीक है, ये निडल सीट है, निडल एंड सीट है, ठीक। यहाँ से हमारा रेफ्रिजरेंट इन करता है और यहाँ से हमारा रेफ्रिजरेंट आउट करता है। तो ये हमारे रेफ्रिजरेंट के प्रेशर को यहाँ से कंट्रोल रखता है। यहाँ पे जब हमारा ज़रूरत होगी उसी हिसाब से हम यहाँ पे दबाव देंगे, प्रेशर देंगे ऑटोमेटिकली। इस स्क्रू पे एडजस्टेबल स्क्रू होता है, ये मशीन के द्वारा ऑपरेटेड होता है। जैसे ही हमें जितने प्रेशर की आवश्यकता होगी तो ये यहाँ से पुश करेगा, ठीक है, नीचे की तरफ। तो ये हमारा क्या होगा, ये बाल्ब को भी नीचे की तरफ पुश कर देगा और ये बाल्ब हमारा ओपन हो जाएगा और यहाँ से द्रव हमारा जो होगा रेफ्रिजरेंट वो ज़्यादा मात्रा में अंदर की तरफ जाने लगेगा। मेरे कहने का मतलब यही है कि आप लोग इतना समझ जाओ कि ये ऑटोमेटिक ऑपरेटेड है, इसमें जितनी मात्रा की हमें ज़रूरत होगी उतना ही हम यहाँ से पुश बटन का यूज करके, ये स्क्रू का यूज करके, एडजस्टेबल स्क्रू का यूज करके हम यहाँ से रेफ्रिजरेंट को भेज सकते हैं। किस में भेज सकते हैं? Evaporator में, ठीक है, इसके प्रेशर को कंट्रोल करके। तो इसके मेन एलिमेंट आप याद कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा, element of automatic expansion valve, ठीक है, इसके जो मेन एलिमेंट है उनको लिख लीजिए और ये चित्र भी बना लीजिएगा। उसके बाद हम बात करते हैं थर्मोस्टेटिक प्रसारण वाल्व। ये थर्मोस्टेटिक प्रसारण वाल्व क्या होता है? ये सेम टू सेम यही वाल्व होता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर दिया जाता है इस वाली परत को। ये एडजस्टेबल स्क्रू है, इसको इसके साथ ही एडजस्ट कर दिया जाता है निडल एंड सीट के साथ। देखिए यह एक थ्रोटलिंग उपकरण की तरह कार्य करता है, ठीक, जो स्वचालित होता है तथा द्रव के प्रवाह को भार के अनुसार स्वतः संयोजित कर लेता है तथा द्रव प्रवाह की मात्रा को आवश्यकता अनुसार बढ़ाता और घटाता रहता है। इसके प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। यह द्रव के दाब को कम करके संघनित्र दाब से बाष्पित्र दाब में परिवर्तित करता है, बाष्पित्र को पूरी तरह संचालित करता है, भार के अनुसार द्रव प्रवाह को बदलता है। इस वाल्व के प्रमुख अवयव, वही जो मैंने बात अभी एलिमेंट हमने बात की ना, दोनों के एलिमेंट सेम होते हैं, ठीक है। इसमें वही वाल्व, सीट, निडल, शक्ति अवयव, फीलर वाल्व के साथ एंड व्यवस्थापक स्प्रिंग, डायफ्राम, ठीक। इसका आरेख देखिए, इसमें सारी चीजें दी गई हैं। ये हमारा डायफ्राम है यहाँ पे, निडल एंड सीट यहाँ पे है हमारी, ठीक। ये हमारा स्ट्रेनर है, ये हमारा रेफ्रिजरेंट यहाँ से इन कर रहा है, और ये स्प्रिंग है, और ये हमारा रिमोट लगा हुआ है, ठीक। तो हमें यहाँ से जैसे ही यहाँ पे पानी की मात्रा ज़्यादा होगी या कम होगी, उस हिसाब से वजन के हिसाब से भी हम इसमें रेफ्रिजरेंट को evaporator में भेजते हैं। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये हमारा यहाँ से बता देगा, अगर यहाँ से हमारा लोड ज़्यादा होगा तो ये दब जाएगा, ठीक। जब ये दब जाएगा या फिर ये खुल जाएगा तो ये इस पर डिपेंड करता है। जब ये यहाँ से दबेगा तो यहाँ से ये जाना इधर कम हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? इधर मतलब इधर जाना कम हो जाएगा, जब ये दबेगा तो इधर आना कम हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद इधर से इधर जाना बंद हो जाएगा। अब देखिएगा ये हमारा जो बाल्ब ये लगा हुआ है, ये यहाँ पर ये जो बाल्ब लगा हुआ है, ये जो evaporator है, ये यहाँ पे हमारा आउट कर रहा है, ठीक, और यहाँ पे इन कर रहा है। और ये इसमें एडजस्टेबल स्क्रू यहाँ पे लगा हुआ है। इस वाल्व का इस्तेमाल शुष्क प्रसारण, स्वचालित प्रचालन, उच्च दक्षता के लिए प्रयोग किया जाता है। तो सिंपल है, सेम टू सेम है, एज अबव जो ऊपर दिया गया है उसी की तरह है, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं कैपिलरी ट्यूब में। कैपिलरी ट्यूब किस तरीके से काम करता है हमारा रेफ्रिजरेशन में। तो यह एक नियत प्रतिबंधित प्रकार का उपकरण है, ठीक है। यह रेफ्रिजरेंट प्रवाह के लिए प्रयोग किए जाने वाले उपकरणों का सरल रूप है। इसे संघनित्र तथा बाष्पित्र के बीच प्रयोग किए जाने जाने वाले का परंपरागत नली के स्थान पर प्रयोग किया जाता है। मतलब कि जो नली है जिसके द्वारा हम भेजते हैं रेफ्रिजरेंट को, तो उसकी जगह पे हम क्या करते हैं, कैपिलरी ट्यूब लगा देते हैं बस, जिसकी लंबाई हमारी 0.5 मीटर से 5 मीटर होती है, व्यास हमारा 0.5 मिलीमीटर से 2.22 मिलीमीटर के बीच होता है। कैपिलरी ट्यूब में दाब निम्न दो कारणों से गिरता है। नंबर एक, इसकी डेंसिटी के कारण, ठीक है, और इसके मोमेंटम के कारण। देख लीजिएगा, इसका फिगर भी देख लीजिए। इसमें यहाँ पे एक्यूमुलेटर लगा हुआ है, और एक्यूमुलेटर का काम क्या होता है, एक्यूमुलेटर का काम होता है कि जो हमारा द्रव है, जो बाष्प हमारा आगे जाएगा, बाष्प को जो हमारा ट्यूब होता है, एक्यूमुलेटर होता है, वो छांट देता है, बाष्प अलग कर देता है और द्रव अलग कर देता है। द्रव को पुनः बाष्पित्र में evaporator में भेज देता है, ठीक है, बाष्पित्र में evaporator में भेज देता है द्रव को वापस, और गैस को बाहर की तरफ भेज देता है इस तरीके से, ठीक। और ये कैपिलरी ट्यूब का यहाँ पे हमारा प्रयोग किया जा रहा है, ये यहाँ पे कैपिलरी ट्यूब का प्रयोग किया जा रहा है, ये कैपिलरी ट्यूब, ठीक। और ये नीचे की तरफ हमारा यहाँ पे कंडेंसर चैम्बर लगा हुआ है, कंडेंसर हमारा कंडेंसेट करेगा, और ये हमारा कंप्रेसर लगा हुआ है, कंप्रेसर एक तरफ से रिसीव करेगा, ये यहाँ से एक तरफ से सक्शन करेगा, दूसरी तरफ निकालेगा, ठीक। इसके लाभ क्या क्या हैं, सरल तथा सुलभ होता है, निम्न लागत, ठीक है, चलित अंगों की अनुपस्थिति, स्वचालित वाल्व खुलने एवं बंद करने की सुविधा होती है। अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट, निम्न स्लाइड फ्लोट। इसमें क्या होता है, जिस साइड फ्लोट में सामान्य एक खोखली गेंद, निम्न स्लाइड फ्लोट में सामान्यतः एक खोखली गेंद या पैन उल्टा बकेट लिंक की सहायता से पिवट द्वारा निडल वाल्व से जुड़ा रहता है, जो वाल्व के खुलने एवं बंद करने की मदद करता है। यह द्रव के वास्तविक तल को बनाए रखने में मदद करता है। जब द्रव रेफ्रिजरेंट बाष्पित हो जाता है तो इसका तल नीचे होने लगता है, तो फ्लोट भी नीचे होने लगता है, जिसके कारण वाल्व खुल जाता है तथा द्रव रेफ्रिजरेंट भरने लगता है। देखिए हम इस चीज़ को भी फिगर से समझते हैं। सिंपल सी बात है, जैसे ही हमारा वाल्व कब खुलेगा, जैसे ही हमारा क्या होने लगेगा, तल जब नीचे गिरने लगेगा, द्रव रेफ्रिजरेंट जब बाष्पित होने लगेगा, मतलब कि जो बाष्प वाला जब बाहर निकल जाएगा तो वाल्व फिर से खुल जाएगा, और जब वाल्व खुल जाएगा तो फिर से द्रव आ जाएगा नीचे से, फिर से वो बाष्पित होगा, ठीक है। ये प्रक्रिया इसमें चलती रहती है।
तो ये है इसमें देखिए इसका जो फिगर है, इसका ये जो फिगर है ये यहाँ पे है। ये हमारा एक बॉल की तरह जो मैंने अभी बताया था ये लगा रहता है, और यहाँ से जैसे ही ये हमारा कम होगा, ये यहाँ से हमारा बाष्पित होके बाहर की तरफ जाएगा, वैसे ही हमारा क्या होगा कि इधर से ये हमारा खुल जाएगा। ठीक, जैसे ही हमारा ये जल स्तर इसका बढ़ेगा, इसका स्तर बढ़ेगा, वैसे ही ये क्या करेगा, ये वाल्व हमारा बंद हो जाएगा। बंद हो जाएगा तो इसके अंदर ये जब वाल्व बंद हो जाएगा तो इसके अंदर हमारा नहीं आ पाएगा रेफ्रिजरेंट। जब बाष्पित होके फिर बाहर चला जाएगा, फिर इसका स्तर कम होगा, तो फिर से यही प्रक्रिया चलती रहेगी। ये उच्च स्लाइड वाल्व फ्लोट वाल्व क्या होता है, इस वाल्व में वही सभी अवयव लगे होते हैं जो निम्न स्लाइड फ्लोट वाल्व में लगे होते हैं, सिर्फ इतना अंतर होता है कि इसमें फ्लोट उच्च दाब स्लाइड पर लगे होते हैं। ठीक है, इसमें देखिए वही चीज सारी लगी हुई है। ये इसकी बॉडी है, बात समझ में आई। यहाँ पे मैंने क्या बताया था, खोखली गेंद, तो ये देखिए ये गेंद की तरह लगा हुआ है जो हमारे वाल्व को ऑटोमेटिकली बंद करेगा। और ये इधर ज़्यादा प्रेशर होता है, इस साइड प्रेशर ज़्यादा होता है, तो ये इस साइड लगा हुआ है, इसलिए हमें उच्च साइड की तरफ इसे बोलते हैं उच्च साइड फ्लोट वाल्व। जो फ्लोट वाल्व है वो उच्च साइड प्रेशर की तरफ लगा हुआ है और इसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है, मतलब कि इधर हमारा प्रेशर कम होता है। ठीक है, तो सेम टू सेम है। इसमें ये डिस्चार्ज ट्यूब लगा हुआ है। ठीक है, ये वाल्व पिन है, ये वाल्व सीट है, ये पाइवट लगा हुआ है, ये हेड है इसका फ्लोट वाल्व। तो इसके साथ ये चैप्टर आपका फिनिश होता है। Thank you very much. आप सभी लोग इसका फिगर बना करके और पूरा नोट्स कंप्लीट कर लें। मैं नेक्स्ट चैप्टर में अब आपसे मिलता हूँ, और अगर किसी को कोई भी समस्या है तो मुझे comment करके बताएं। और हाँ, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं वो अपनी प्रेजेंट, अपनी उपस्थिति नीचे लगा दें, ताकि हमें पता चल सके कि किस स्टूडेंट ने पढ़ाई की है और किसने पढ़ाई नहीं की है। जो पढ़ाई नहीं करेगा उसके लिए हम तुरंत ही कॉल करेंगे कि वो क्यों नहीं पढ़ रहा है, क्या समस्या है। ठीक है, तो अपनी समस्या बताएं, उसके बाद उसका भी सॉल्यूशन किया जाएगा। तो घर पर हैं, अच्छी तरीके से पढ़ाई करें।